Hey yo buddies, what's up. मैं हूँ ऋषि। तो मैं आज वॉलेट के ऊपर एक painting शेयर करने वाली हूँ। तो ये वॉलेट श्रीधर से लिया है और ये गिफ्ट आइटम है जो कि मैं अपने एक स्टूडेंट के लिए लेकर आई हूँ। तो ये वॉलेट वन मंथ पहले ही लेकर आई थी, बट ये वॉलेट काफ़ी प्लेन है जो एक आर्टिस्ट के लिए देना पॉसिबल ही नहीं है। तो मैं उसके ऊपर कुछ painting करने वाली हूँ। तो मैं वीडियो लाऊँ और आप लोग कुछ ना सीखो इससे, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो मैं कुछ नए नए एक्सपेरिमेंट करती रहती हूँ मेरे इस चैनल पे। तो अगर आपको ये वीडियो किसी भी हद तक पहुँचे और थोड़ी सी भी अगर हेल्पफुल लगे तो आप कमेंट में बता सकते हो, जिससे कि मैं इंस्पायर हो सकूँ और कुछ नए और वीडियो ला के आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ।
तो वॉलेट मैं मॉल से लेकर आई हूँ और ये वॉलेट दिखने में कुछ ऐसी है, इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा टेक्सचर है जैसे कि आप देख सकते हो। तो painting करने से पहले वॉलेट के ऊपर बेस कलर लगा रही हूँ जो कि एक्रिलिक का ही वाइट है। तो जब तक वाइट बेस यहाँ पे लग रही है तो तब तक मैं आपको एक इस वॉलेट के रिलेटेड एक इंसिडेंट शेयर कर रही हूँ। तो जिस स्टूडेंट के लिए मैं यहाँ पे ये गिफ्ट रेडी कर रही हूँ उस स्टूडेंट का बर्थडे पिछले मंथ चला गया है और ये वॉलेट भी मैं पिछले मंथ ही ख़रीद के लाई थी। तो ये वॉलेट इतना प्लेन है जिससे देने का मन तो मुझे बिल्कुल नहीं किया। तो मैं पिछले मंथ इतनी बिज़ी थी कि इसके ऊपर painting करने का टाइम ही नहीं मिला। बर्थडे के दिन खा के तो चली आई बट बिना गिफ्ट लेके। तो आज पक्का एक महीने बाद मैं को करने बैठी हूँ। तो पहले मैंने यहाँ पे पीच कलर के साथ थोड़ा सा ऑरेंज को मिलाकर स्किन टोन के लिए बेस लगा लिया है। उसके बाद ब्राउन के साथ थोड़ा सा प्रूशियन ब्लू को मिलाकर eyes, eyebrows, nose and lips को ड्रॉ करूँगी। और बालों के लिए भी मैंने ब्लैक के साथ ब्राउन को ही मिलाया हुआ है। तो जिसका portrait मैं बना रही हूँ वो बच्चा ही है और उसको डॉग्स बहुत पसंद है। तो मैं यहाँ पे कुछ जुगाड़ लगाकर एक डॉग के साथ इसका ड्राइंग बना रही हूँ। बच्चे का साइड में फ़ोटो आप देख सकते हो कि वो फ़ोटो कैसा है और customised करने के बाद वो फ़ोटो कैसा दिख रहा है।
ड्रेस के लिए मैंने यहाँ पे पर्पल कलर को चूज़ किया है और शेडिंग के लिए मैंने यहाँ पे प्रूशियन ब्लू के साथ थोड़ा सा पर्पल मिला के यूज़ किया है।
डॉग के लिए मैंने यहाँ पे गोल्डन येलो के साथ थोड़ा सा ब्राउन एंड थोड़ा सा ऑरेंज मिला के बेस कलर बना लिया है और ब्राउन के साथ ब्लैक को मिलाकर आईज एंड नोज़ बना रही हूँ। शेडिंग के लिए मैंने यहाँ पे चूज़ किया है ब्राउन के साथ ऑरेंज।
इसके बाद पीच कलर को डायरेक्ट ही मैंने यहाँ पे हाईलाइट के लिए यूज़ किया है। और टंग के लिए मैंने यहाँ पे ऑरेंज के साथ थोड़ा सा रेड मिला लिया है। और बालों पे मैंने डायरेक्ट ब्लैक के साथ थोड़ा सा प्रूशियन ब्लू यूज़ कर लिया है। और बैकग्राउंड में मैंने यहाँ पे गोल्डन येलो चूज़ किया है क्योंकि गोल्डन येलो मेरा पसंदीदा कलर है। और थोड़ा हाईलाइट के लिए मैंने यहाँ पे येलो के साथ ऑरेंज को भी यूज़ किया है, जिससे कि कलर थोड़ा और निखर के आए। और लेफ़्ट साइड पे मैंने यहाँ पे फ्रेम्स ऐड किया है। फ्रेम्स के अंदर एक बोन और एक डॉग की डूडलिंग करूँगी, जिससे कि लेफ़्ट साइड खाली खाली ना लगे। डूडलिंग करने के बाद मैंने वाइट यूज़ किया है, जो मैं रिकॉर्ड करना ही भूल गई। तो ये एक लेदर की वॉलेट है और आपको अच्छे से वार्निश करना ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे लिटिल बर्डी का मैट वार्निश लिया है और अच्छे से वार्निश किया है। तो ये रही मेरी फाइनल आउटपुट। अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक शेयर subscribe कर सकते हो। अगर पसंद ना आए तो भाई छोड़ देना।